यह आप लोग नाजरीन देख सकते हैं जबर्दस तरीके से कटिंग हो चुकी है इस मैनुवल मशीन से चुकी के जबर्दस पाकिन से इस स्षूट्छेमा तम ओट ही इस कारणी हैं भाजरी ओटना सी घट कर यह दो सकते हैं इस मैंन孩 तो कारणीपियोश। नासर भाई आपका दवा है कि आप इस मशीन की मदद से 50 वाली चीज सोड़के में मदद देते हैं नासर भाई इतने बड़े बड़े दावे करते हैं मुझे ये की बताएं ये गरी है ये नारियल है छे सो पचास रुपैर फ्री किलो कीमत है इसको कितने में बद लेंगे अमेर भाई ये छे सो रुपै किलो वाली गरी मैं चोबीस सो रुपै में कनवर्ट कर दूंगा इसी मशीन की मदद से रुके जरा अभी मेरे पास तक्रीबन आठ किसम की प्रोड़ेक्स और अवेलेबर हैं उनको आप कितने में कनवर्ट करते हैं देखते हैं कि आपको पास कौन सा अफ़पन मौला जादू है जिससे आप तमाम किसम की चीज़ों को डबल किमत में कनवर्ट कर रहे हैं अरे उमेर भाई लाते जाएं मैं इस मशीन की मदद से डबल ट्रिपल प्राविट के साथ तरवट करता है ये देखें कि मेरे पास हैं जी प्यास और आलू मैं देखना जाता हूँ कि आप इन से क्या हमें त्यार करके देंगे किस शकल में इसको बदलेंगे क्या करेंगे इसका अरे उमेर भाई ये जो आलू है आपको किस रेड़ पर ये मंडी से मिले हैं अगर ये चालीस रुपए किलो वाले आलू दो हजार में तबदील हो जाए तुम मानेंगे मैं बिल्कुल मानूँगा इसमें प्यास भी है प्यास आप प्यास का बताएं मुझे किस रेड़ पर मिले आपको अगर ये एक सो बीस रुपए फी किलो वाले प्यास बारा सो में तब्दील कर दो एक जिरो लगा दो गया बाद है नासर भाई ये रुके हैं हमारे पास और बहुत सी चीज़े हैं अगर ये 350 वाली ये सब्जी इस मशीन में गुजरने के बाद 5,000 में तब्दील होगे तो मनेंगे ये कौन सा जादू दिखाएंगे आप मुझे पागल तो नहीं कर रहे हैं अरे पागल नहीं कर रहे हैं ये मशीन पागल कर दे की देखने वालों को ये कौन सा जादू दिखा रही हैं देखने वाले भी हैरान हो गए होगे कि हम कैसी बातें कर रहे हैं अरे उमेर भाई सिर्फ बातें नहीं प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे तो कितना वकत लेंगे और सिर्फ तीजे चार मिनड़ में ये मशीन आपको ए टूजी इंफॉमेशन प्रवाइड कर दे इस मशीन को चलाएं पिर आउन करें किस तरह से आउन होती है तो देखते हैं ये मशीन कैसे अपना जादू दिखाती है उमेर भाई मशीन ओन करने से पहले आपके देखने वारों को हम थोड़ी सी स्पैसिल सेशन इस मशीन के बारे में बताते जाएं इस मशीन को आगे हासपावर की मोटर लगी हुई है और ये कमर्शल मशीन है खराब होने वाली नहीं है गर की बिजली पर जबरदस तरीके से चलेगी ज्यादा यूनट भी ये मशीन नहीं लएगी इस मशीन के बलेड की आई मीन डाइयों की अगर हम लोग बात करें तो इसमें दो डाइया आप लोगों को दी जाएंगी सबसे पहली डाइय जनाब कदू कश करने वाली आप लोगों को इस मशीन के साथ दी जाएगी जबके दूसरी डाइय है सलाइसर वाली अभी दूसरी डाइय जो है वो भी आप लोगों को बदा देते हैं दिखा देते हैं ये डाइय आप देख सकते हैं इस डाई से आप क्या कर सकते हैं प्यास के आलू के सलाइस बना सकते हैं और यहां पर बहुत ही इजी तरीके से आप डाई भी चेंज कर सकते हैं अगर आप डाई चेंज करना चाहते हैं तो जनाब यहां से आपने इसको ओपन करना है और यहां से तोड़ा सा पकड़ के ऐसे घुमाना है और यह डाई आप लोगों की चेंज हो जाएगी अगर आप यह स्राइसर वाले डाई लगाना चाहते हैं तो इसको उतार के यहां पर आप यह फिट कर दें और दुबारा बंद करते हैं जिनाब आप लोगों की दूसरी जो स्राइसर वाले डाई या कदुकश वाले डाई जो है वोड़ लग जाएगी अभी फीन वक्त हम लोग इससे एग या दो परोड़ आप लोगों को त्यार करके दिखाते हैं ताकि आप लोगों को पता चलजे कि यह मशीन कितना वरत करती है सबर्दस करीके से तो मैर भाई शुरू करें जी जी बिलकुल शुरू करें तो सबसे पहले हम गरी लेते हैं नारियल देखते हैं कि यह हार्ट चीज के स्लाइस भी करती है या फिर नरम चीजों के स्लाइस करती है जी बिलकुल ऐसे ही है तो मैं इस मशीन का बटन आन करता हूँ जी उमेर भाई बताएं एक सेकड में इस मशीन ने जादू दिखाया और आपकी साड़े पांच सो वाली जो गरी है उसको हजारों रुपए में तबदील कर दिया बिलकुल ऐसे ही है अगर हम इसको पैकेट्स में पैक करके सेल करते हैं तो इसकी कीमत बढ़ जाएगी आप देख रहे होगे कि मेरी आवाज में थोड़ी सी चेंजिंग है उसकी वज़ा यह है कि मैं गरी खा रहा हूँ पहले मेरा दिल ने कर रहा थे इसको खाने को लेकिन जब चोटे-चोटे स्लाइस होए तो मेरा दिल किया कि इसको खाओ हूँ उमेर भाई इसके बाद हमने साबून क्रेश करना है तो वो भी आपको खिलाएंगे क्या त्यार हैं मैं बिल्कु रड़ी हूँ लेकिन साबून को क्रेश करने से पहले आप में वेज़ेटेबल की क्रेशिंग करके उसका दिखा दी चले मतलब आप पहले वेज़ेटेबल सब्दियां खाएंगे उसके बाद साबून खाएंगे बिल्कु ऐसा ही है आपको पास जाब भी आता अबाती gefलादी दिने घ्बकाया यूतरो से तब estado अमेर भाई अब बताएं दूसरे प्रोड़क्ट बिल्कुल ऐसे यह इस मेशीन ने गाजर की जुलियन कटिंग इतनी फाइन और इतनी नफासत से की है कि लगी नहीं रहा कि यह गाजरों के स्लाइस है अगे उमेर भाई मौसम आ रहा है गजरेले का गाजर के हलवे का अगर कोई बंदा ये मशीन खरीद लेता है तो गाजर के हलवे का कारोबार भी जबर्दस तरीके से चलेगा और इसके साथ साथ गजरेले का बिजरंस भी बेतरीन तरीके से इस मशीन से चलेगा वो इसकी एक वज़ा ये है कि इसको जब हाथ की मदद से क्रश करते हैं हाथ है वो बाज उकात जखमी हो जाता है और हाथ की मदद से वो काम नहीं हो पाता जो मिशीन फोरी कर जाती है अगर यही गाजरे हम हाथ पे करते हैं तो इन गाजरों ने आमसे 15 मिनट का वकत लेना था लेकिन मशीन ने ज्यादा से ज्यादा इसको 15 सेकिट में क्रश कर दी है तो ऐसी मशीने रोज मरा जिंदगी के लिए हमारी जरूरत बन जाती है ये कमर्शल लेवर पे तो इस्तमाल होगी ही लेकिन साथ ये साथ गरेलू लेवर पे इस मशीन का ज्यादा से ज्यादा इसकोमाल है अब ये जो परोड़क्स हैं ये अलहमदुल्ला पाकिस्तान में हमारी लॉंच की हुई आग है इसका नाम है पोटेटो टरश फ्राइज़ë आप ये देख सकते हैं लग लग ये इसके पीस हो चुके हैं इनको वाज करना है और जब ये अलग लग हो जिए इनको फ्राइbuz करude ना है इस स्टार्ज को हम कहीं भी सेल कर सकते हैं तो इस स्टार्ज से जो हमने पैसा मिलेगा वो अलग होगा जबके इसे जो फ्राइ करने के बाद इस पीष्ड हमने किमाना भी बार्ड और और गुग को अलग पूर अब लिल्कुल अशा ह视 है ये इसका हम ब्लेड कर रहे हैं चेंज और अब इसको जो ब्लेड लगेगा ये कटिंग के लिए है स्लाइस बराने के लिए है मैर भाई जब भी डाई चेंज करनी है कोशिश करनी है कि हाथ में को कपड़ा हो अगर बगैर तपड़े के इसके बिलेड चेंजES करेंगे तो ये बिलेड काफी तेEज है आपका हाथ भी डेमेज हो कशनगे है बिलकुल ऐसी है हाथ बीडेमेज होगा और इससे जो फोन कपड़े से वो हाथ से आपको नहीं मिलेगी बिलकुल ऐसे और कोशिच करने अच्छी तरह इसको कस दें ठीक है इसको अच्छी तरह टायट करने का मकसद ये होगा कि किसी भी चीज की कटिंग के दुरान ये लूज ना हो बिल्कुल ऐसी क्योंकि इसमें हाट चीजों की जब कटिंग होगी तो तब इसकी लूजिंग प्रॉग्लम करेगी लीजिये सनाजसर कटर हम लोग ने इस मशीन के साथ अड़ेस्ट कर दिया है अब इसको हम क्लोज करते हैं क्योंकि थे ना हो जी उमेर भई आप चेक्ट कर सकते हैं प्याजों को तकरीबं 5-10 सेकंड के अंदर अंदर फाइन क्वालिटी में फाइन प्रोडक्शन में इसने करवर्ट कर दिया है नासर भाई इन प्याजों से तीन बिजनस जो मेरे जहर में आ रही है एक तो फ्राइड अन्यन वाला बिजनस है जिसकी बहुत जियादा डिमार्ड ए और इसके लावा किरें, तो इन ही प्याजों से हम सेलड त्यार कर सकते हैं, तीसरा बिजनस, इन प्याजों को हम रेस्टरॉंट्स में, शादियों भूर्ट में स्ações्जिश लिगे, इस उड़ाए हैं। इसलेकिया से ह्म कटे वे प्यास सेल करके बिजनस कर सकते हैं. जी उमेर भाई लाइट तो चलीगी है अब क्या करना है प्रोड़क्ट बनाएं या ना बनाएं अभी मजबूरन हमें वाइन अप करना पड़ेगा अच्छा इसके इलावा बताते चले कि आप कौन कौन से कारवार कर सकते हैं या और भी हमारे पास परोड़ेट पड़े उए थे जिनको हमने इस सब्सक्राइब कर सकते हैं इसमें जो सेलर्ट कार होता है में जहां पेस की खपत है वो होते हैं सेलर्ट के डिबू। सेलर्ट की ऐसी चोटी-चोटी शॉप्स होती है जहां पेसका बहुत ज़्यदा इस्तमाल होता है आप ये तयाज विदा सैलर्ड वहां पर दे सकते हैं जिसको हम कहा सकते हैं कि आप होल सेल वे सैलर्ड को देंगे जबके सब्जी मंडी से सब्जियां लेने जाएं तो आपको इंतहाई सब्जी कीमत में मिलेंगी जबके सैलर्ड लेने जाएं तो सैलर्ड हमें महंगा बिलता है यही वज़ा होती है ज्यादा प्रॉफिट आने की कि हम उस बिजनस को सेलेक्ट करें जिसका कॉम्पिटिशन लो हो और इस बिजनस में प्रॉफिट की शराज ज्यादा हो नासर भाई अगर यह सैलर्ड बनाना शुरू करते हैं हमें और बड़े बड़े मिल जाते हैं ज्यादा मिल जाते हैं तो इस मशीन से ज्यादा सैलर्ड बनाना चाहें तो एक गंटे में कितनी सैलर्ड तकरीबना सकते हैं उमेर भाई आप इससे चाहें दो मन सेलड बना ले ठीक गंडे में तो बहुत अच्छी परड़क्शन स्पीड है क्यूंकि अगर 80 किलो सेलड इस मशीन से हम एक कंटे में त्यार करते हैं तो ये बहुत अच्छी परड़क्शन है 8 कंटे में ये 10 कंटे में जितनी वर्जी त्यार कर लें आप बिल्कुल है सेल तो आफिर में में मशीन की कीमत तो बता दे कि इस मशीन की कीमत क्या है उमेर भाई जितने इस मशीन के फाइदे हैं जितने इस मशीन से बिजनस किये जा सकते हैं उस लिहाद से इस मशीन की कीमत बिल्कुल माइनर है यही मशीन मार्कीट में तकरीबर उमेर भाई 45 से 50 हजार उपए की सेल हो रही है लेकिन हम सिरोप और सिरफ 28 हजार उपए की दे रहे हैं विद मोटर उमेर भाई एक बहुत ही जबरदस आफर दे रहे हैं इस मशीन के साथ ये मैनवल मशीन बिलकुल फ्री में दी जा रही है अगर बिलफर लाइट ओफ हो जाए तो आप इस मशीन के बजाए इस मशीन को इसमाल करते होगे सैलेट बना सकते हैं इस मशीन से कौन सी सैलेट बना सकते है जनाब अभी आप लोगों को अपरेट करके दिखा देते हैं 28,000 रुपए की मशीन है मोटर भी साथ दी जाएगी मतलब मुकमल त्यार की हुई मशीन आप लोगों को 28,000 रुपए में दी जाएगी और ये आप लोगों को बिल्कुल फ्री में दी जाएगी अभी आप लोगों को इस मशीन का डेमो करके भी दिखा देते हैं कि ये मशीन किस तरह अपरेट होगी ये आप लोग नाजरीन देख सकते हैं जबरदस तरीके से कटिंग हो चुकी है इस मैन्वल मशीन से अगर आप इस अकेली मशीन को खरीदना चाहते हैं तो ये आप लोगों को मिलेगी सिरफ और सिरफ नो सुर रपै की और अगर आप ये मशीन खरीदे हैं तो ये मशीन आप लोगों को बिलकुल फ्री में दी जाएगी